जिन्होंने ज़िंदगी को जाना है, उन्होंने हंस के कहा है कि जीतने का कोई सवाल नहीं।
प्रणाम आचार्य जी। आ, मेरा सवाल माता पिता के साथ जो संबंध है उसके विषय में है। तो मैं आपको डेढ़ दो साल से सुन रहा हूँ और काफ़ी बदलाव भी आया जीवन में। जैसे आप बंधनों को काटने की बात करते हैं तो उस तरह से थोड़ा साहस आ गया था मुझमें और जैसे जिन स्वार्थों की वजह से मैं माता पिता के ज़्यादा समीप रहता था उन स्वार्थों को छोड़ने की, की कोशिश करी जो जॉब वगैरह में था वो सब भी मैंने छोड़ने की कोशिश करी। लेकिन जैसे आप अभी कह रहे थे कि जो आ, कटोरे में कचरा चिपक गया है तो बहुत छोटी उम्र से ये शिक्षा दी गई थी कि आ, दूसरों की मदद मत करो नहीं तो वो तुमसे आगे निकल जाएँगे। तो जैसे प्रतियोगिता परीक्षा वगैरह है उसमें मुझे सफलता मिली और जो जो उपलब्धियाँ हुई वैसे वैसे घमंड भी बढ़ता गया। ये सारी चीज़ें मतलब मेरी जो जीवन की कहानी है वैसे हुई। और बट जो फाउंडेशन था इसका जो आधार था इन सब चीज़ों का वो जो वैल्यूज़ थी वो वहाँ से आई थी माता पिता से आई थी। तो अब अब जैसे मैंने कॉर्पोरेट जॉब छोड़ करके मैं अभी एक कोचिंग में पढ़ाता हूँ फिजिक्स मैथ्स में उस तरफ चला गया हूँ। बट जो माता पिता की जो एक्सपेक्टेशंस है वो अब क्लियर हो गई। मैंने मतलब मैंने क्लियर कर दिया कि इस तरह से मैं जीवन नहीं जीना चाहता। तो आ, मतलब मेरे तरफ से तो मुझे ये बात ठीक लगती है लेकिन हो हो क्या गया कि फिर मेरे पिताजी अवसाद का शिकार बन गए वो डिप्रेशन में चले गए। और आ, मैं उनकी मदद करना चाहता हूँ क्योंकि जैसे भी हो जो भी उन्होंने मूल्य दिए हो जो पढ़ाई की सारी आ, का जो सारा खर्चा वगैरह था सारा उन्होंने उठाया और जो जो चीज़ें जो भी सुख सुविधाएँ आज मेरे पास है या मेरे पास रही है जैसे आपकी भी बातें मैं सुन पाता हूँ समझ पाता हूँ ये जो चीज़ें हैं ये उनके एक तरह से तो उनका भी उसमें योगदान है ना। तो तो जैसे आपकी शिक्षाएँ मेरे लिए बहुत उपयोगी रही है तो मैंने उन्हें भी इंट्रोड्यूस करने की कोशिश करी आपकी शिक्षा से लेकिन वो नहीं समझ पा रहे इन बातों को और विरोध बहुत ज़्यादा आता है वो लगता है उन्हें लगता है कि मैं कुछ गलत कर रहा हूँ है ना और मुझे सही रास्ते पे लाने की कोशिश और उन उस तरह की चीज़ें क्योंकि उस, उनके आसपास भी लोग बिल्कुल उन्हीं की तरह है। तो जैसे आप कह रहे थे अभी तो जैसे मैं अपना कटोरा रगड़ के साफ़ करने की कोशिश कर रहा हूँ आपके आपकी मदद से, लेकिन उनका कटोरा या उनकी कढ़ाई या जो भी है उसके लिए क्या किया जाए कि क्योंकि प्रेम तो है तो ऐसे तो नहीं छोड़ देना है कि कुछ कुछ नहीं करना, तो कैसे मदद की जाए, बस कृपया मार्गदर्शन करें।
ये समस्या लगभग सभी के साथ आती है। देखिए, हमारे रिश्तों का एक पुराना ढर्रा होता है। उस ढर्रे में आप होते हैं, दूसरा व्यक्ति होता है और बीच का रिश्ता होता है, ठीक है? अब आपको कुछ नया पता चला। जो आपको नया पता चला है वो साधारण सूचना या साधारण ज्ञान नहीं है। साधारण सूचना या साधारण ज्ञान हमने कहा वैसे ही होते हैं जैसे आपको अतीत में भी मिलते रहे हैं, ठीक है ना? हम्म कि पहले दूध मिलता रहा है, अब आपको दे दी गई लस्सी, लेकिन मूल में चीज़ वही होती है। अभी आपको जो मिल रहा है वो पुरानी चीज़ को आगे नहीं बढ़ा रहा, पुरानी चीज़ को काट रहा है, साफ कर रहा है। तो क्या होता है कि जो आपके और दूसरे व्यक्ति के रिश्ते का आधार है वही बदलने लगता है, बदलकर बेहतर होने लगता है, बदलकर बेहतर होने लगता है। लेकिन जो दूसरा व्यक्ति है उसने तो पुराना ही संबंध जाना है, उसको बिल्कुल नहीं पता कि आप कौन सी शिक्षाओं की बात कर रहे हैं। उसको बस ये पता है कि आपको जो कुछ भी मिला है उसकी वजह से जो पुरानी तरह का रिश्ता था वो खंडित हो रहा है या उसमें खिंचाव तनाव आ रहा है, कुछ गड़बड़ हो रही है उसकी दृष्टि में, ठीक है। आप कह रहे हैं कि अभिभावकों को शिक्षाओं से विरोध है। शिक्षाओं से बिल्कुल भी विरोध नहीं है। ये शिक्षाएँ तो उन्हें समझ में ही नहीं आती, समझ में आएँगी तब ना विरोध होगा। अलूका-पाका-टोको, समर्थन करो, विरोध ही करके दिखा दो। अलूका-पाका-टोको, समर्थन करिए, समर्थन करिए। समर्थन नहीं कर रहे, चलिए विरोध ही कर दीजिए। विरोध भी नहीं कर पाएँगे, क्यों? क्यों? समझ में ही नहीं आ रहा। पर हमारे बंधु उठ करके आए आपके पास और बोले अलूका-पाका-टोको, और पेट में एक मुक्का मारे, और फिर थोड़ी देर बाद आए, बोले अलूका-पाका-टोको और एक चांटा मारे। तो अलूका-पाका-टोको के प्रति आपकी क्या धारणा हो जाएगी कि अलूका-पाका-टोको कोई बहुत ही खतरनाक चीज़ है, इसका विरोध ज़रूरी है। आप लोगों ने मेरे पचास हज़ार दुश्मन खड़े कर दिए हैं अलूका-पाका-टोको कर करके। और ये सब घरों में होता है। घर का कोई एक व्यक्ति होता है जिसको मेरी कुछ बातें समझ में आने लग जाती हैं, और जिस घर में एक व्यक्ति को मेरी बात समझ में आने लगी उस घर के पाँच लोग मेरे खिलाफ हो जाते हैं। ये पक्की बात है। अलूका-पाका-टोको, मेरा नाम लेकर न जाने क्या करते हो कि ऐसे लोग मेरे खिलाफ हैं जिन्हें मुझसे कोई लेना ही देना नहीं, उन्हें मेरी एक बात आज तक समझ में नहीं आई, पर खिलाफत पूरी है। क्यों है खिलाफत? राम जाने। राम क्या, मैं ही बता देता हूं, बात बस यही है। उन्हें मैं क्या कह रहा हूं इससे वाकई कोई लेना देना नहीं है। उन्हें तो इस बात से लेना देना है कि हमारा बेटा हमसे छिना जा रहा है, हमारा बेटा हमसे छिना जा रहा है। अब मज़े की बात यह है कि आमतौर पे जो लोग हमको लगता है कि हमसे छिन रहे हैं वो कभी भी हमारे थे ही नहीं। मज़े की बात यह है कि बेटा कोई मोटी नौकरी करने अमेरिका चला जाए और चार साल तक घर ना आए तो भी माँ बाप को नहीं लगता कि बेटा छिन गया। लेकिन बेटा भले घर पर हो लेकिन दो चार सच्ची बातें बोलने लग जाए तो माँ बाप को तुरंत लगता है कि ये तो गयो। खूब होता है। आप कह दीजिए कि मैं मटर गश्ती करने जा रहा हूँ, कहीं भी जा रहा हूँ मटर गश्ती करने, मैं मॉरिशस जा रहा हूँ मटर गश्ती करने, घर वाले बीस दिन तक आपकी सुध नहीं लेंगे और घर से ही कैश उठा करके वो मॉरिशस चला गया, घर वाले बिल्कुल नहीं पूछेंगे। आप कह दीजिए तीन दिन के शिविर में आया हूँ, घर वालों को आपकी इतनी याद आएगी, इतनी याद आएगी, हर पंद्रह मिनट में कॉल करके पूछेंगे कहाँ है कहाँ है। पिछले शिविर में मैंने बताया था ना, महोत्सव में बाहर निकल के गया, वहाँ पर वहीं पे लोगों के मोबाइल फ़ोन रखे थे, मैं बैठा हूँ और एक का बजने लगा, मैं उसमें देखता हूँ बयालीस मिस्ड कॉल्स। मैंने कहा या तो वाकई कोई बड़ी दुर्घटना हो गई हो तब तो बयालीस कॉल जायज़ है, नहीं तो ये कॉल्स नहीं है, ये धमकियाँ हैं। न ये कॉल्स हैं न ये प्रेम है, ये सिर्फ धमकियाँ हैं।
आपको सावधानी से काम लेना होगा। सत्य इतनी हल्की चीज नहीं होती। ये दवाई कोई सुप्रशिक्षित चिकित्सक ही पिला सकता है किसी रोगी को। एक साधारण सी आपको वैक्सीन भी लगवानी होती है तो भी आप हॉस्पिटल जाते हो, जबकि कुछ नहीं है वो लगवाई है, सभी ने लगवा रखी है यहाँ पर। कितना समय लगता है लगाने में? कुछ सेकंड लगते हैं ऐसे, लेकिन खत्म। लेकिन उसके लिए भी आपको किसी प्रशिक्षित व्यक्ति के पास जाना पड़ता है। अब होता क्या है कई बार कि मैंने तो आपको एक जटिल चीज बहुत सरल करके दे दी, आपको मिल गई। चूंकि मैंने उसे बहुत सरल करके आपको दे दिया तो आपको लगता है ये तो चीज ही सरल है, आसान है। आपको लगता है इतनी आसान है कि मैं खुद इसको दूसरों को पिला दूंगा, और फिर जो होता है वो होता है, माका लाकटू को जो भी है वो। घर आखिरी जगह होनी चाहिए जहां आप आध्यात्मिक सक्रियता का खुला प्रदर्शन करें। निवेदन कर रहा हूं, अपना स्पिरिचुअल एक्टिविज्म कहीं और दिखाइए। वजह है, इसलिए वजह ये नहीं है कि मैं घर वालों को मूर्ख समझता हूं या मैं नहीं चाहता कि आपके घर वालों का भला हो। वजह ये है कि घर वालों से हमारा एक विशेष रिश्ता होता है और वो रिश्ता ज्ञान पर कभी आधारित था ही नहीं। आप में से किसने अपना पति या पत्नी या माता या पिता उनके ज्ञान को देखकर चुना? जल्दी बताइए। और रिश्ते बीसों साल पुराने हैं, चालीस साल पुराना रिश्ता है, उस रिश्ते में कभी ज्ञान की कोई गुंजाइश कभी भी नहीं थी। थी? बड़ा हो सकता है निकटता का रिश्ता हो, पर वो देह की निकटता रही है हमेशा से। मां को बेटे की देह की देखभाल करनी है और बचपन से यही करती आई है। मेरा बेटा कितना सोना लग रहा है, कितना लड़ रहा है, लाओ कंघी कर दूं, लाओ तेल लगा दूं, गोरा गोरा दिख रहा है, खाना खा लिया ना, हाँ बिल्कुल सही है, पेट पे हाँ बढ़िया अच्छा लग रहा है। रिश्ता पूरा पूरा शरीर का था हमेशा से। यही पति पत्नी का रिश्ता होता है, माँ बेटे का भी यही रिश्ता है, पति पत्नी का भी यही रिश्ता है। आप अपनी पत्नियां ज्ञान देख करके चुन के लाए थे।
उससे जब भी बात करी तो ये बोला कि your intelligence is so sexy, ऐसे बोलते थे। और अचानक वो सारी बातें जो रिश्ते की बुनियाद थी, आप अलग रख के कहेंगे ज्ञान, तो सामने वाला तो बिल्कुल सहम जाएगा ना, उसकी दुनिया छितर बितर, कहीं ये क्या चीज़ नहीं आ गई ज्ञान। और वो आपसे कह रहा है मेरी आंखें देखो, मेरी जुल्फें देखो, मेरे अंग प्रत्यंगों को देखो, आप कह रहे हैं हम ज्ञान देखते हैं। उन्होंने जल्दी से गूगल करा कि ज्ञान कैसे शरीर में फिट किया जाता है, क्योंकि आदमी आज तक तो शरीर देखता था मेरा, ज्ञान को भी कहीं शरीर में ही लगा लूं तो क्या पता देख, पता चला ज्ञान शरीर में तो कहीं लगता नहीं। अब आपातकाल की स्थिति है, क्या करा जाए? यही माँ बाप का हाल है, यही दोस्तों का हाल है। आप अपना यार ज्ञान देख के चुनते आए हैं। कॉलेज में आपके जो मित्र और सब हैं, जो सबसे बेहुदे लफंगे होते हैं, उनको आप सबसे पहले चुनते हैं ना यारी के लिए। We'll have a good time together, ठीक? उन्हीं के साथ हम कहते हैं कि अच्छा इनके साथ रहते हैं तो तनाव पूरा दूर हो जाता है। क्यों? कहते हैं जानवर है, जानवर के साथ क्या तनाव आएगा, एकदम जानवर है, कुछ भी चल रहा हो दुनिया में, बड़ी से बड़ी बात, बस एक बात बोलता है, बोतल खोल। तो कोई हमें तनाव होता है, हम इसके पास आके बैठ जाते हैं। अब बोतल खोलने की जगह ज्ञान खोल दिया, उसको काटो तो खून नहीं, वो इधर उधर देख रहा है कहाँ जाएं कहाँ छुपें। और साथ में ये और बता दो कि ये ना वो आचार्य प्रशांत वहां से आ रहा है, कोई ना कोई आएगा पक्का मुझे गोली मारने, और वो आपकी कृपा होगी। मजाक नहीं है ये, आप जानते हैं गंभीर बात है। और यही लोग, इन्हीं में से कोई ना कोई जो आपके ज्ञान का शिकार है, वही मेरा शिकार करेगा। स्थिति को समझिए भाई। जो बड़े से बड़ा देह केंद्रित बॉडी सेंटर्ड रिलेशन हो सकता है, वो होता है परिवार में। परिवार की बुनियाद ज्ञान नहीं होती, परिवार की बुनियाद देह होती है। देह और देह और ज्ञान एक दूसरे के धुर विरोधी होते हैं। किसी और से ज्ञान की बात कर लो चल जाएगा, माँ बाप से कर ली, भाई बहन से कर ली, दोस्त यार से कर ली, एकदम नहीं। और अगर पति पत्नी से कर ली तो तलाकनामा तैयार रखना पहले।
और बहुत किस्मत वाले होंगे आप अगर आप इस तरह की बातें करते हैं और लोग आपको झेल रहे हैं। अभी झेल रहे होंगे, बहुत देर तक नहीं झेलेंगे। ये चीज़ें होती भी हैं तो इनमें प्रगति बहुत धीरे धीरे होती है। प्रगति कैसे होती है वो भी बता देता हूँ। प्रगति तब होती है जब आपका जो साथ है व्यक्ति, चाहे वो माँ हो, भाई हो, पत्नी हो, वो आके आपसे पूछें कि बंदा तो तू बेहतर होता जा रहा है, वजह क्या है? और आप मुस्कुरा के कुछ ना बोलें। और फिर जब वो पाँच बार पूछें तो उनको एक वीडियो दिखाते हैं, वो भी शॉर्ट, लंबा वाला नहीं, खतरनाक होता है। वो भी एक झलक दिखाएँ, उससे आगे कुछ नहीं। जब दस बार पूछें तो एक बार कुछ बता दो, उनको पूछने दो। अगर आप वाकई बेहतर हो रहे हैं तो वो बेहतरी दूसरों को प्रतीत होनी चाहिए ना। बेहतर होने का अर्थ ये थोड़ी है कि दूसरे के लिए आप ज़्यादा खीझे हुए हो गए, लड़ंके हो गए। खींचने से आपको मुक्ति मिल रही है क्या, इतना बताइएगा। मान लीजिए आप पहले से ज़्यादा ज्ञानी हो गए, लेकिन आप साथ ही साथ खीझे हुए, चिड़चिड़ाए हुए रहते हैं घर में। ये चिड़चिड़ाहट क्या आपको मुक्ति की ओर ले जा रही है? तो फिर ज्ञान क्या काम आया? अगर आप एक बेहतर व्यक्ति बन रहे हैं तो आपकी वो बेहतरी घर में भी साफ प्रदर्शित होनी चाहिए ना। मैं नाटक या प्रदर्शन की बात नहीं कर रहा हूं कि झूठ मूठ दिखा रहे हैं कुछ कि लाओ आज हम बर्तन धुलवा देते हैं और ये सब नहीं। लेकिन सूरज उगता है तो रोशनी सब तरफ पहुंचती है, हवा बहती है तो सबको पता चलती है। आप में अगर बेहतरी आई है तो देर सबेर घर वालों को अपने आप पता चलेगी, तब तक प्रतीक्षा करिए। ये कड़वे नीम के लड्डू उनके हलक में जबरदस्ती मत ठूसिए। हमें खूब प्रचार करना है, बात को बहुत दूर तक लेकर जाना है। मैंने क्या कहा है, कहां तक लेके जाना है? दूर तक लेके जाना है। मैंने ये थोड़ी कहा है कि अपने शयन कक्ष में ही गड्ढा खोद देना है, कि शुरुआत ही कहां से कर दी, घर से कर दी। लोग आए बोले चैरिटी बिगिंस एट होम। मैं कहा अपनी चैरिटी खोल लो, उसको अपने घर में शुरू कर लो।
बात को दूर तक लेकर जाइए। ये थोड़े ही कि बाहर वालों से बात करने में झिझक लगती है तो सारा पांडित्य पिता के सामने या पत्नी के सामने ही पूरा उड़ेल दिया। देखो हम इतने बड़े पंडित हैं, बैठ जा, सुन। अब और किसी पे हमारा बस वैसे ही नहीं चलता। सामने बेचारा एक निरीह मिल गया है, रिश्तेदार, उसको बैठा लिया और तीन घंटे से उसको ज्ञान दिए जा रहे, दिए जा रहे। आप जानते हैं आपके घर वालों पर भी प्रभाव कब पड़ेगा? जब उन तक मेरी बात आपसे नहीं किसी और से पहुंचेगी। आप उन्हें मेरी बात पहुंचाएँगे, वो कहेंगे दो कौड़ी की बात है, घर की मुर्गी। अगर आप वाकई चाहते हैं कि ये बात आपके घर वालों तक पहुंचे तो इस बात को दूर दूर तक पहुंचाइए, ताकि उनका कोई अनाम अनजान परिचित एक दिन ये बात उन तक लेकर आए। तो फिर आप कह पाएं कि ये तुम अभी जिनको देख रहे हो, सुन रहे हो, इनको मैं तीन साल से जानता हूं। आपके लिए बहुत मुश्किल होगा। मैं उन अपवादों की बात नहीं कर रहा हूं जहां घर में भी संबंध मित्रता के होते हैं और जहां पर बातचीत करके एक दूसरे को सहारा दिया जाता है, बढ़ाया जाता है। देखिए, आमतौर पे वैसे हमारे परिवार होते नहीं, हमारे परिवार आमतौर पर ऐसे नहीं है जहां माँ बाप में और बेटे बेटी में मित्रता का रिश्ता है, नहीं होता है। हमारे जोड़े भी ऐसे नहीं होते हैं कि वो मित्रता के तल पर बने, वो देह के तल पर बनते हैं। और ये बात आप जानते हैं। देखिए, यहाँ पे हम एक दूसरे को सहलाने पुचलाने के लिए तो आए नहीं हैं, खरी खरी बात करनी है। हम भली भांति जानते हैं कि रिश्ते कैसे बनते हैं, निर्धारित होते हैं, चलते हैं आगे। तो आप बात को दूसरों तक पहुंचाइए और प्रतीक्षा करिए, एक दिन वो दूसरे इसी बात को आपके घर तक पहुंचा देंगे। घर में शांतिपूर्वक एक दो बार प्रयास कर लीजिए और पाएं कि बात बन नहीं रही है, बल्कि जिनसे आप बात कर रहे हैं उन्हें शक हो रहा है और डर लग रहा है, तो चुपचाप रुक जाइए। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप घर में क्रांति लाएं, आपके लिए झंझट खड़ा हो जाएगा, बस ये है। हम्म हम और भी कई हरकतें करते हैं। हम हम अध्यात्म का सहारा लेकर के अपने बदले भी निकाल लेते हैं। आओ हिसाब बराबर करते हैं। वैसे तो तुम मेरी बात सुनते नहीं, अब श्लोक के साथ सुनाऊँगा बच्चों, अब तो माननी पड़ेगी ना। और श्लोक भी ऐसा हो जिसमें मान लीजिए आचार्य शंकर ने सीधे ही बोल दिया हो कि जो व्यक्ति बहुत मोह में पड़ता है वो मूढ़ होता है। अब मजा आ गया, मूढ़ बोला, मूढ़ माने बेवकूफ। क्या कर रही हो जरा इधर आना, देखो ये श्लोक क्या बोल रहा है। जो व्यक्ति मोह में पड़ता है वो बड़ा बेवकूफ होता है। हा हा हा। अब वो भी धार्मिक नारी हैं, वो शंकराचार्य को तो कह नहीं सकती उल्टा सीधा, तो खून का घूंट पी के रह जाएँगी और रह नहीं जाएँगी। हिसाब उधर से भी बराबर होगा। फिर आप महोत्सव में आएँगे। आचार्य जी एक प्रश्न है, आपने न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ी, आप अपने पिताजी को पढ़ाने गए थे? गए थे? तो यही गाय को लेके पहुँच जाते हो। आपने जो कुछ भी जिंदगी में पढ़ा वो आप सब यार दोस्तों को पढ़ाने लग जाते हो अपने। एक बार अपना मन भी तो टटोल लिया करो ना। चाहते क्या हैं हम? हम सबके घरों में जो हो रहा है वो घर तक सीमित नहीं है ना। हम हमारे मन पर हो, हमारे घर वालों के मन पर हो, सबके मन पर बहुत बड़ी ताकतों का प्रभाव है। मैं बार बार कहता हूं, उन बड़ी ताकतों से लड़ो ना। एक बात बताओ, अगर अगर दिल्ली की हवा ही कुल प्रदूषित है पूरी की पूरी, तो आप अपने घर के अंदर की हवा कितनी साफ रख सकते हो बताओ? आप एयर प्योरीफायर लगा लोगे, आप वो पौधे रख लोगे, इस तरह के काम हम करते हैं। पर बाहर ए क्यू आई है बारह सौ का एयर क्वालिटी इंडेक्स, जो हवा की शुद्धता का पैमाना, अशुद्धता का पैमाना होता है, शुद्धता का नहीं। वो बारह सौ है, होना चाहिए पचास के नीचे। आपके घर की हवा कितनी साफ रह सकती है? तो उन ताकतों से संघर्ष करो जो हवा को खराब कर रही हैं। अपने घर वालों से संघर्ष करके क्या मिलेगा?
बार बार जाकर के बोलोगे, पिताजी, आपने घर का माहौल, माने घर की हवा बहुत खराब कर रखी है। क्यों? आप बड़ा एयर प्योरीफायर नहीं ला रहे, ये नहीं कर रहे, वो नहीं कर रहे। तुमने जो बोला उसमें आंशिक सत्य हो सकता है, लेकिन जमीनी बात तो ये है ना कि वो जो घर में भी माहौल खराब है, वो माहौल खराब कहीं और से हो रहा है। वो जो मूल समस्या है उससे संघर्ष करने में साथ दो। घर वालों के ही विरुद्ध संघर्ष करने लग गए तो अपनी सारी ऊर्जा घर में ही खराब कर दोगे। और घर ऊर्जा खराब करने में बहुत सक्षम होता है। अगर जीवन में आगे बढ़ना हो तो एक काम कभी मत करना, घर में अपनी ऊर्जा और समय खराब मत करना। घर में सहज शांत रिश्ते रखो। अगर घर में कलह क्लेश है तो आप जिंदगी में बाहर कुछ भी नहीं कर सकते। बात से सहमत हो रहे हैं या नहीं? जिनसे आपके पुराने रिश्ते होते हैं ना, वो आपको इतना गहराई से चोट दे सकते हैं कि उस चोट से उबरने में ही आपकी सारी ऊर्जा बह जाएगी। तो घर को रणभूमि मत बनाओ। लड़ने के लिए हमारे पास हजारों अन्य ज्यादा महत्वपूर्ण मोर्चे हैं, हम लड़ेंगे वहां पर। अपनी पत्नी और मां से लड़के हमें कुछ नहीं मिलना है। मैं कोई जवाब दे पाया हूं या नहीं स्पष्ट हो रही है बात? हाँ
जी, तो आ, तो घर वालों से शुरुआत नहीं करनी चाहिए ये बात, जैसे मैंने आपके जो और वीडियोस देखे हैं उसमें भी आपने ये बात कही है। और तो जैसे कहाँ से शुरुआत करी जाए, क्योंकि कुछ हफ्तों पहले आपका एक वीडियो आया था कि जैसे आप एक तरह से डांट रहे थे हमें, मैं समझता हूँ हमें, जैसे हम जो आपको फॉलो कर रहे हैं कि हम संस्था का जो काम है या जो मैसेज है वो आगे तक नहीं ले जाते उतना ज़्यादा। तो जैसे मैं अभी कोचिंग में पढ़ाता हूँ तो मैं बच्चों तक वो मैसेज ले जाने की कोशिश करता हूँ, बट बहुत छोटे प्रमाण में। जैसे उदाहरण दूँ मैं तो जैसे आपने आपने कहा जैसे वेदांत कल भी आप कह रहे थे कुंजी है एक, है ना, कि कई ताले खुल जाते हैं। तो जैसे अभी मैं न्यूटन्स लॉज पढ़ा रहा हूँ और थर्ड लॉ ऑफ मोशन है, तो फोर्सेज अकर इन पेयर्स, तो ये बात अब इससे ज़्यादा बड़ी <laughs> जो अद्वैत वाली बात हो सकती है, है ना। तो पर ये सब चीज़ें हैं, तो ये मैसेज मैं पहुंचाने की कोशिश करता हूँ। लेकिन और क्योंकि मुझे पता है कि जैसे अभी मैंने कहा कि एक जो आधार होता है बचपन में, जो ले डाउन हो जाता है तो वो वो ज़रूरी है कि एक एक सही तरह से हो जाए। तो ये बच्चों के लिए I feel कि एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है। पर तब भी जैसे आ, आ, वो जैसे आप कल भी ये बात बोल रहे थे कि वो सम्मान तो देते उस बात को बट उतना वो उसको अपना नहीं पाते वो आगे चले जाते वो बोलते सर आप बताइए कि कॉलेज में कैसा था गर्लफ्रेंड कितनी थी ये वो।
बीज बिखेरते चलो। हमें नहीं मालूम कौन सा बीज जड़ पकड़ लेगा। बीज डालते चलो। ये जो नए विचार होते हैं ना, इनमें बड़ी जान होती है। एक बार किसी के दिमाग में आ गया, फिर हो सकता है कि बहुत भारी वृक्ष बने। उसके दिमाग में विचार डालो तो सही। फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस तुम जहाँ हो वहाँ से तुम्हें लग रहा है सूरज चल रहा है। जो सूरज पे बैठ गया उसको लगेगा पृथ्वी चल रही है। जड़ पदार्थों के सारे नियम हम्म? Every equal action has an equal and opposite reaction ये काम जड़ पदार्थ में करते हैं। ठीक वैसे जैसे अगर तुम किसी को घूसा मारोगे, वो भी पलट के तुमको घूसा मार देगा। हम इसमें उदाहरण सिर्फ़ गेंद और दीवार का ही क्यों लेते हैं? हम सिर्फ़ यही उदाहरण क्यों लेते हैं कि आप अगर गेंद मारोगे दीवार पर तो दीवार से गेंद वापस आएगी, रिएक्शन बराबर का होगा। इसमें उदाहरण दो जड़ व्यक्तियों का क्यों नहीं लेते? क्योंकि न्यूटन्स लॉज मटीरियल लॉज हैं और हम में से ज़्यादातर मटीरियल लोग हैं। अगर हम मटीरियल लोग हैं तो वो नियम हम पर भी लागू होते हैं। मैं किसी को घूसा मारूँगा, वो मुझे घूसा मार देगा। हम्म? तो ये बातें उनके दिमाग में डालते चलो। सोलह सत्रह साल के होंगे, बड़ी महत्वपूर्ण उम्र है। ये बात दिमाग में आई नहीं कि अगर कोई आपको मार रहा है और आपने पलट के मार दिया तो आप गेंद और दीवार से अलग कुछ नहीं। फिर पता चलेगा कि चेतना क्या चीज़ होती है। चेतना वो चीज़ होती है जो प्रतिक्रिया करने के लिए विवश नहीं होती। उस पर गेंद और दीवार का किस्सा नहीं लगता। वहाँ कुछ और भी हो सकता है। किसी ने आपको घूसा मारा, आप कुछ और भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। मालूम नहीं क्या करेंगे, आप जाने। चेतना के बारे में कोई पूर्वानुमान लगाया नहीं जा सकता। गेंद के बारे में लगा सकते हैं, दीवार के बारे में लगा सकते हैं। प्रोजेक्टाइल मोशन, मैंने यहाँ से फेंक के मारा, मुझे पहले से पता हो कहाँ जाके गिरेगा। ये बात आप साधु के बारे में नहीं बोल सकते, यहाँ से चलाए तो कहाँ जाके गिरेगा, कहीं भी जा सकता है। रमता जोगी बहता पानी, उस पर प्रोजेक्टाइल मोशन के नियम मत लगा देना। लेकिन एक कॉर्पोरेट एम्प्लॉय पे ये नियम बिल्कुल लगा सकते हो। इतने बजे घर से निकला है, इतना एंगल लेगा, ये रास्ता पकड़ेगा और ठीक जाके दफ्तर में ही गिरेगा। तो प्रोजेक्टाइल मोशन कॉर्पोरेट एम्प्लॉय पे लगता है, साधु पे नहीं लगेगा। वहाँ तो बहता पानी, कुछ पता नहीं कहाँ जा सकता है। तो फिजिक्स तो बहुत बहुत मज़ेदार चीज़ है लोगों तक अध्यात्म लाने के लिए। वहाँ पे करो काम, घर वालों को छोड़ो। हम्म?